Hello everyone, myself Aditya Singh, your paper one faculty from Global Teachers Academy. आज हम लोग बात करने वाले हैं आपके पेपर वन की एक और unit, people development and environment. आपके पेपर वन में जितने यूनिट्स हैं, टोटल टेन यूनिट्स हैं, हर यूनिट से पाँच क्वेश्चन देने की बात कही गई है और इस यूनिट से भी पाँच क्वेश्चन आए। ये यूनिट ह्यूमंस और environment के ऊपर बेस करके बनाई गई। इस यूनिट में टोटल लगभग लगभग अप्रोक्सीमेट सेवन पॉइंटर्स में सिलेबस को उन्होंने डिवाइड किया। यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है और यूनिट के अंदर बहुत ही ज्यादा डिटेल और डीप से जाके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपका अगर बैकग्राउंड साइंस का नहीं है तो फिर आपको इस यूनिट के ऊपर मेहनत करने की जरूरत पड़ सकती है। इस यूनिट के सिलेबस में दिया क्या है, एक ऊपर ऊपर एक ओवरव्यू में आपको दे दे। सबसे पहली बात कि अपने environment को प्रोटेक्ट करने के लिए, चीजों को सही सलामत चलाने के लिए बहुत सारे रूल्स, रेगुलेशन, प्रोटोकॉल्स वगैरह वगैरह बनाए गए हैं। उन सब के बारे में आपको पढ़ना। सबसे पहली बात होगी, गोल्स हैं हमारे पास। अगर कुछ परेशानियाँ हैं हमारे यहाँ, पूरे वर्ल्ड की बात हो रही, उन परेशानियों को दूर करने के लिए कुछ गोल्स बनाए। उन दो, इन गोल्स को ना यहाँ पे दो मोटे पार्ट में हमें पढ़ना होगा। एक है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स और एक है मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स। मैंने तो दो वर्ड में इन दोनों गोल्स के बारे में बोल दिया, लेकिन अगर मैं इन दोनों गोल्स की डिटेल के बारे में बात करूँ तो ये बहुत ही अपने आप में डिटेल गोल्स है। हर गोल के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये गोल किस लिए है, किसको टारगेट कर रहा है, कब तक इसको अचीव करना है, कितने गोल्स हैं टोटल, दोनों में अलग अलग आपको पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद बात होगी ह्यूमन और environment का इंटरेक्शंस। ये हम लोग ह्यूमंस हैं और हमारे जो environment है, जब उसके साथ हमारी इंटरेक्शन होती है तो क्या होता है भाई, बहुत कुछ होता है, उसमें कुछ खतरा भी होता है, कुछ परेशानियाँ भी आती है। तो ऐसे कौन सी परेशानियाँ हैं? तो भैया पॉल्यूशन तो फैला रहे हैं हम लोग। अब पॉल्यूशन फैला रहे हैं तो कैसा पॉल्यूशन फैला रहे हैं? नॉइस पॉल्यूशन फैला रहे हैं, एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन, कौन सा पॉल्यूशन? तो types of pollutant, types of pollution, किस पॉल्यूटेंट से कौन सी बीमारी होने की संभावना है, हजार्ड्स क्या है, ये सारी बातें इसमें हमें पढ़नी पड़ेगी। ये पॉल्यूशंस या ये पॉल्यूटेंट्स हमारे लाइफ को कैसे अफेक्ट कर रहे हैं, उनको बचाया कैसे जा सकता है, मतलब उनसे बचा कैसे जा सकता है, उनके द्वारा जो परेशानी हमारे लाइफ में हो सकती है उसको कैसे ट्रीट किया जाए, कैसे रोका जाए, मिनिमाइज किया जाए, इन सब के बारे में यहाँ पे बातचीत हो। अब जब ये बात हो रही है और जैसे मैंने आपको बताया कि environment से संबंधित बात है, तो क्या रिसोर्सेस की बात नहीं हो? नहीं।
नेचुरल और एनर्जी रिसोर्सेज बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट और रोल प्ले कर रहे हैं ये एनर्जी रिसोर्सेज, नेचुरल रिसोर्सेज। आपके पास कौन-कौन से रिसोर्स? सोलर की रिसोर्सेज, सॉइल रिसोर्स है, बायोगैस, बायोमास, ये सब क्या है? रिसोर्स ही तो है। वाटर रिसोर्स है, नेचुरली कुछ मिला है, किस तरीके से इसको प्रिजर्व किया जाए, किस तरीके से इसका ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल किया जाए, किस तरीके से चला जाए सस्टेनेबली की हमारे आने वाली पीढ़ी भी इसका यूज कर पाए, ये खत्म ना हो जाए। अबॉन्डेंट सारी चीजें तो नहीं है। इस पूरे की कहानी हम लोग किसमें पढ़ेंगे, इसके अंदर पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत सारे ऐसे प्रोटोकॉल्स आए, ऐसे एक्ट आए हैं, जैसे इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986, ऐसे और भी क्योटो प्रोटोकॉल है, कई सारे प्रोटोकॉल्स लाए गए गवर्नमेंट के द्वारा, खाली इंडिया नहीं वर्ल्ड लेवल पे भी प्रोटोकॉल्स आए। वो प्रोटोकॉल क्या कह रहे हो? प्रोटोकॉल कह रहे हैं कि भैया इन रूल इन रेगुलेशंस को पूरे वर्ल्ड को फॉलो करना है। अब एक देश जो है वो पूरे वर्ल्ड से बाहर थोड़े, अगर वो गलत कर रहा है तो उसका इंपैक्ट पूरे वर्ल्ड को भुगतना पड़ेगा। अगर कोई देश जरूरत से ज्यादा किसी चीज का इमिशन कर रहा है, जरूरत से ज्यादा पॉल्यूटेंट अगर वो इमिट कर रहा है तो उसका इफेक्ट उसके देश पे तो पड़ेगा ही पड़ेगा, लेकिन क्या ग्लोबल लेवल पे नहीं पड़ेगा? पड़ेगा। तो इस कारण से ग्लोबल लेवल पे देश इकट्ठे हुए और कुछ रूल्स रेगुलेशंस उन्होंने बनाए, जो पूरे वर्ल्ड लेवल पे बनाए उसको प्रोटोकॉल्स कहा गया, और देश अपने अपने लेवल पे उसको रेटिफाई करके उसको फॉलो करे। कुछ देशों ने अपने खुद के लिए भी कुछ एक्ट बना रखे हैं अपने देश को चलाने के लिए, अपने देश के अंदर इस चीज को रेगुलेट कर, वो एक्ट के रूप में होता है। तो इस तरीके से इस यूनिट को इससे पूरा डिवाइड किया गया है। बहुत डिटेल में बेसिक से लेके एडवांस तक इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इससे भी वही अप्रोक्सीमेट 5 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। हिसाब आया कि इस यूनिट को अप्रोच कैसे किया जाए, किस तरीके से इस यूनिट को पढ़ा जाए। तो अगर इस यूनिट को तरीके से आपको प्रिपेयर करना है तो मिनिमम 2 टू 3 बुक्स आपको लेनी पड़ेगी। आपको बहुत डिटेल में जाना पड़ेगा इन सब, क्योंकि रिसोर्सेस के लिए अलग पॉइंट है, हजार्ड्स मिटिगेशंस के लिए अलग पॉइंट है, सस्टेनेबल गोल्स के लिए अलग पॉइंट है, और जो प्रोटोकॉल्स है उनके लिए अलग पॉइंट। 2 टू 3 बुक्स आपके लिए जरूरी है अगर डिटेल और बहुत अच्छे से आप इस यूनिट को प्रिपेयर करना चाहते हैं। आपको उन बुक्स से पूरे के पूरे डिटेल नोट्स प्रिपेयर करने पड़ेंगे, शॉर्ट नोट्स बिल्कुल बनाने की कोशिश ना करें। उन डिटेल नोट्स को बनाते हुए आपको पीवाईक्यू देखने होंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो ugc net में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं उनको आप एक गाइडलाइंस की तरह देख के अपने नोट्स को प्रिपेयर करो।
और देन जब नोट्स प्रिपेयर हो जाएगा, मल्टीपल टाइम्स आप उसको पढ़ोगे और पढ़ने के बाद फिर आप जब क्वेश्चन पेपर देखोगे प्रीवियस ईयर के, पीपल environment के, तो आपको समझ आएगा कि क्वेश्चन किधर से पूछा जा रहा है और करंट टॉपिक बेसिकली जो करंट में क्वेश्चंस आ रहे हैं, और आपको समझ आएगा कि करंट में क्या-क्या चीज़ें बदल रहा है, क्या-क्या चीज़ें जो करंट में हो रहा है, रियो प्रोटोकॉल में अभी क्या हुआ, कोई अपडेशन है नहीं है, ये सारी चीज़ें आपको उसमें करनी पड़ेगी। जब इतने ढंग से, इतने तरीके से आप इन चीज़ों को फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपका पेपर बहुत अच्छे से। अगर आपके पास इतना समय नहीं या आप चाहते कि पहली बार में ही बहुत अच्छे से हो, तो आप डेफिनेटली आप हेल्प ले सकते हैं। Global Teachers Academy आपके लिए यहाँ पे मौजूद है। Global Teachers Academy paper one में ugc net में कई सालों से एक्सपीरियंस फैकल्टी के साथ अपना रोल प्ले कर रहा है, बेहतर रिजल्ट के साथ बच्चों की उज्जवल भविष्य के लिए काम करता जा रहा है। अगर आपको ugc net पेपर वन या टू लेना है, Global Teachers Academy आप आ सकते हैं। कैसी पढ़ाई होगी यहाँ पे? पेपर वन के लिए dedicated faculty four to five faculty, generally three to four दिया जाता है, जरूरत पड़ने पे और बढ़ाई जा सकती है। ये इतने फैकल्टी आपको दिए जा रहे हैं पेपर वन। पेपर टू के लिए अलग होते हैं जो भी आपका सब्जेक्ट। क्लास में पहले आपको बेसिक चीजें क्लियर की जाती है, देन एडवांस तक लेके जाया जाता है। क्लास के साथ साथ आपको नोट्स मिलते हैं। नोट्स फैकल्टी द्वारा, एक्सपर्टीज के द्वारा वो प्रिपेयर्ड नोट्स होते हैं जिसमें करंट सारी चीजों को इंक्लूड किया गया होता है। आपको क्या पढ़ना है उस हिसाब से उस नोट्स को बनाया जाता है ताकि मैक्सिमम क्वेश्चन उस नोट से आ सके। उस नोट्स के बाद आपके लेक्चर्स पूरे होलिस्टिक सिलेबस को कवर कर। आपको ये नहीं देखना है कौन सी किताब खरीदना है, कहां से खरीदना है, अपडेटेड है नहीं है, आपको खाली नोट्स पे फोकस करना। इतनी बार आपकी टेस्ट ली जाएगी कि आप कंफर्टेबल हो जाएंगे कि एग्जाम में क्या पूछा जाता है, कैसे क्वेश्चंस आते हैं, ताकि जब आप एग्जाम में बैठे तो आप बिल्कुल कंफर्टेबल रहें, आप प्रेशर फील ना करें। इस तरीके से करके पूरी यूनिट या पूरा पेपर वन यहाँ पे प्रिपेयर किया जाएगा। यही रणनीति आपको फॉलो करनी पड़ेगी किसी भी यूनिट। इस यूनिट की बात इतना ही। Thank you so much.